Hello student, अपनाज बगनारों तो डेटा बैंदिंग कंसेप्ट, ओके, तो डेटा बैंदिंग गोलिया, it is used to bind the data from the database और any other data objects to the data controls, there are two types, अपर डेटा बैंदिंग मिंजे का है, कि जो काई डेटा बेस मदला डेटा है, तो यूज करून data काई कराईचा है, bind कराईचा है, bind कराईचा मिंजे का है, कि डेटा बेस मदला जो काई, डेटा रिट्राइब करून काई कराईचा बैला डिस्कले कराईचा है, तो तेचा सर्थी अपलेला data bind साहे keyword है, आणि या data bind चे दोन टाइप्स है, एक single value data binding आणि repeated value data binding, first of all upon single value data binding बोगया, in single value data binding, only one value is bind to web controls, okay, मझे single value मझे काई के लिए जते है, कि एकस value काई के लिए जते फक्त bind, मझे at a time एक का वेई, फक्त एकस value काई के लिए जते, बाइन के लिए जते, याला का मिंता single value data binding का सब्सक्त, इट इस इंप्लिमेंटेड भी, तेचा से थी expression है काई, है यूज के लिए जते, जिका है तुम्हा तुम्हा सोर सशना रहे, तेचा मधे, टेक्स्ट प्रोपर्टी मधे, ही expression या आशा प्तारे, यूज के लिए जते, प्राक्टिकल आ है, तरते तुम्हाला एडवांस प्राक्टिकल आए, ते प्राक्टिकल मधे, सिंगल वेल्यू डेता बांडिंग जामन प्राक्टिकल आए, या रिपेट वेल्यू डेता बांडिंग जामन प्राक्टिकल आए, पक्ता या सिंगल वेल्यू मधे, पक्ता एकच वेल्यू काई केली जाते, पायन केली जाते, Repeated value data binding, in the repeated value data binding, list of information is associated with the controls. अध्या जाताद, अमझे लिस्ट ऑफ इन्फरमेशन काई केली जाताद, अमझे लिस्ट ऑफ इन्फरमेशन काई केली जाते, पाइन केली जाते. रेडियो बूतन लिस्ट आणी बूलेटल लिस्ट है चामने काई च शना रहत की मल््टिपल्स ओफ याँ गन्त्रोल समते, ये जखाहे लिस्ट कंट्रोल आहे, या लिस्ट कंट्रोल मते, अपन मल््टिपल्स ओफ źाल्य игр काई केली जाता, स्टोर केली जाता, अंटे बन बा S field, data value field, एचे साथी या bind करने साथी या properties काई केले जाता, use केले जाता The collection that are used to store data, कशा मदे या जे काई collection केले ला data है तो कशा सुरूपा store केले जातो, array list मदे, sorted list मदे, data radar मदे और data set मदे काई केले जातो, data store केले जातो आता multiples of, या list of controls मदे, multiples of values असता मझे या value, अशा value नाकाई मानाचे, repeated value data binding असा मानाचे Next अपन, most time पी, आता हेचावलती question विचार लाता दो कि discuss on single value data binding आने या discuss on repeated value data binding अचे question विचार लातो Next अपन बगना रोग, edo.net architecture आतास मागे तुम्हाला वीडियो में पाट्थो जेले कि edo.net मतला जोकाई SQL data source आए, तो यूज कोरून आपन database connectivity कसे कराएजे तो यूज कोई edo.net आए, तो यूज कोई edo.net आए, तो यूज कोई edo.net आपन architecture बगना रोग First अपन data set हो गया, the data set is disconnected, okay, in memory representation of data It can be considered as a local copy of the relevant portion of the database आए, तो यूज काई data set आए, हागा साथ तो disconnected आश्टो, आणि हेचा मोदे data जीज काई memory आई, काई की दी जाते, representation के लेली आए Data set is persisted in memory and the data, it can be manipulated and updated independent of the database When the use of this data set is finished, change can be made back to the central database for updating, okay The data in the data set can be loaded from any valid data source like SQL Server database and Oracle database or from Microsoft Access database आप्ता हजू काई database मदे आपन तो काई data store करना रागू ताच्चा साथ आपने काई काई यूज करना रोग Microsoft SQL Server database आप्ता हमी तुम्हाला by using SQL data source दाखोला ताच्चा मदे Microsoft SQL Server database यूज की लेला है तसस आपन Oracle database सुदा यूज करूज अपतो आणि Microsoft Access database यूज करूश हमी तुम्हाला रोगी तुम्हाला रोगी तुम्हाला रोगी तुम्हाला रोगी तो काई तरह टेटा प्रोवाइडर ऐसे रिस्पॉन्सिबल फॉर पॉर पॉर एडिंग एंड मेंटेनिंग तस यौनिक्षन देटा प्रोवाइडर काय कॉन्स कि जेटा प्रोवाइड काम करारे रहा आंग सानक जो की जेंटा प्रोवाइडका कराे रहा है है जे काम करना रहा है, हाप करना रहा है, data provider करना रहा है, data provider is set of related components that work together to provide data in an efficient and performance driver manner, okay, the .NET framework currently comes with two data provider, data provider से सुधा, दों से data एक कम है, data provider आए, टाइप सा है, पहला है SQL data provider और नेक्स्ट है the OLEDB data provider, अपने most of SQL data provider है, युज के लाएट, तो रहता SQL data provider में चेका है, which is designed only to work with Microsoft SQL Server 7.0 और लेक्टर है, अक्ता परंता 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 जेका है, data provider यूज के लेले हैं, तो जा मदे Microsoft SQL Server चा यूज के लेले, the OLEDB data provider में जेका है, which allows us to connect other types of databases like access and oracle, अता शबके तो access आने oracle को ही यूज करत नहीं, तो Microsoft SQL Server चा यूज के लाजाता है, Each data provider consists of the following component classes, जेका ही data provider है, तो जोडी next component काहि के ले जाता, consists के ले जाता, कॉंटे-कॉंटे बागया, the connection object which provides a connection to the database, next the command object which is used to execute command, मज़े जेकाई तुमचा किवेरी कमांड चाहे किवेरी चाहे काई कमांड आए तो एक्जेक्यूट करना चाहे काम कोड करना रहे हा डेटा ब्रोवाइडर काम करना रहे देटा रीडर अब्जेक्ट बीच ब्रोवाइड्स forward only, read only अनि connected record set data reader चकाम का है कि forward करना रहे read only करना रहे connected record set data adapter का है करना रहे which populates disconnected data set with data and perform subject मनझे जे बापन query ये खाली command execute के लिया execute के लिया ना तो ज़र this connection चकाम कोन करना रहे data adapter करना रहे तो अन्ता पण है जे काई points बगित लेले कोंटे कोंटे points बगित लेले अपन पुलना एक दा रिवाइज करुए data banding बगित लेले data banding मदे आपन load types बगित लेले single value data banding और repeated value data banding तचांतर next आपन बगित ले हाँ एक्जांबला विचार लाग जटा तेचा मदे दोन component साहे एक data set और data provider आण यह data provider मदे सुनदा दोन टाइप साहे SQL data provider और OLEDP data provider जर कुनाला हम यहां concept समदले नस्ति तो लगित बगित लागित बगित लागित